ONO study channel पे आप लोगों का स्वागत है। आप लोग जीवन के किसी भी क्षेत्र में सफल होना चाहते हैं, कदम आगे तो बढ़ा देते हैं, लेकिन जो है क्या है, कुछ दूर चलते हैं, थक जाते हैं, फिर से जो है वापस आ जाते हैं, दूसरा रास्ता चुन लेते हैं। जीवन में अगर सफल होना है आप लोगों को तो एक चीज़ का ध्यान जरूर रखिए कि आपका गोल, आपका लक्ष्य एकदम क्लियर होना चाहिए। जब तक लक्ष्य आपका क्लियर नहीं है तब तक जो है सफलता नहीं मिलेगी। लक्ष्य को आपने बना लिया, बहुत से लोग जो है क्या करते हैं, लक्ष्य तो बना लिया, यार हमें आईएएस बनना है, हमें पीसीएस बनना है, हमें मतलब बिजनेसमैन बनना है, पॉलिटिशियन बनना है, ये बनना है, वो बनना है, तमाम तरह की चीज़ें जो है कि गोल उन्होंने बना लिया। लेकिन क्या किए, भटकाव बहुत आता है लाइफ में और वो लक्ष्य से भटक जाते हैं, लक्ष्य से भटक जाते हैं। तो आपको अपने लक्ष्य पे डटे रहना है। जब तक लक्ष्य पे आप डटे नहीं रहेंगे, लक्ष्य पर डटे नहीं रहेंगे, आपको सफलता नहीं मिल सकती है। इस चीज़ की गारंटी है। आपने जो भी लक्ष्य बनाया है, जो भी गोल बनाया है, उस लक्ष्य पे डटे रहिए, पहली चीज़। दूसरा, आलस्य आलस्य मत करिए। अरे कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे। आपने वो कहानी सुनी होगी पाँच मिनट वाली, एक बच्चे के जो है कि स्कूल में जो है फंक्शन होने वाला होता है, आलसी टाइप का बच्चा, उसके दोस्त आते हैं बुलाने के लिए, यार आज तो फंक्शन है, जादूगर जादू जो है दिखाया जाएगा, चलो यार चलते हैं। कहता है यार, घड़ी देखता है यार पाँच मिनट है, कहता है तुम लोग चलो मैं पाँच मिनट में आता हूँ। ऐसे करते करते हर चीज़ में उसको पाँच मिनट जो है चाहिए होता है और उस दिन का फंक्शन जो है छूट जाता है। किसकी वजह से? उस पाँच मिनट की वजह से, क्योंकि वो पाँच मिनट उसको जो है कि आलस जो है कि कर जाता है, पाँच मिनट में उठता नहीं है, पहुंच नहीं पाता पाता है और वो जो है क्या होता है, फंक्शन नहीं अटेंड कर पाता है और सारे बच्चे मज़े करते हैं, वो बच्चा छूट जाता है। यानी उसने क्या किया था, आलस्य किया था। इसी तरह से आप लोग भी क्या करते हो, लक्ष्य बना लिए, कल से पढ़ेंगे यार, आज नहीं, आज पार्टी कर लेते हैं, कल जो है किताब खोलेंगे, कल कभी आता ही नहीं है। ये एक सच्चाई है। और आप जो है कि किसी भी जो है कि महानगर में चले जाइए जहाँ बच्चे तैयारी करते हैं, आप देखेंगे उनके अंदर ये चीज़ जो है बहुत भरी पड़ी है, आलस्य। शाम से पढ़ेंगे, दो घंटे के बाद पढ़ेंगे, तीन तीन घंटे के बाद पढ़ेंगे, यार कल सुबह से पढ़ेंगे, कल तो कभी आता ही नहीं है और पढ़ाई उनकी होती नहीं है। आप इलाहाबाद में चले जाइए, प्रयागराज में, वहाँ पे आपको बाप भी तैयारी करता हुआ मिलेगा, उसका बच्चा भी तैयारी करता हुआ मिलेगा। ये है चीज़ें। क्यों? क्योंकि उसने आलस्य किया है। एक तो लक्ष्य पे जो है डटा नहीं रहा है, दूसरा है उसने आलस्य किया है। भैया जो है कि बाप की उम्र जो है कि 40-45 हुई होगी तभी तो जो है बच्चा तैयारी करने आ गया है पीसीएस की, ठीक है। इसी तरह से तमाम जो है कि बड़े शहरों में आप देखेंगे 30, 35, 40 साल की उम्र में लोग तैयारी करते हुए नजर आएंगे। 30-40 की उम्र में तैयारी करते हैं, अभी भी वो बच्चे बने हुए हैं। तो आलस्य मत करिए, जो काम करना है आज ही करिए, अभी करिए, समाप्त करिए उसको। भैया हिस्ट्री पढ़ना है, हिस्ट्री में 10 दिन में पढ़ के तैयार कर लूँगा। पॉलिटी पढ़ना है 10 दिन में तैयार कर लूँगा। मैथ पढ़ना है 10 दिन में तैयार कर लूँगा। रीजनिंग पढ़ना है 10 दिन में तैयार कर लूँगा। यह आपके अंदर जब तक डेडिकेशन नहीं होगा तो यह आलस आपको लेके डूब जाएगा और 30 से 40 साल की उम्र आपकी भी हो जाएगी, समय पे आपको सफलता नहीं मिलेगी। तो आलस्य भी आप अपने जीवन से हटाइए। दूसरा, थोड़ी सी भी चुनौती आई लाइफ में, चुनौती आई, तुरंत डगमगा गए, तुरंत अपने लक्ष्य से डगमगा गए। क्या किया, यार इसको छोड़ो, अभी ये करते वो करते हैं। घर पे कोई प्रॉब्लम आई, आपने जो है क्या किया, अपने लक्ष्य को जो है छोड़ दिया। 2 महीने 3 महीने, अब जो है किया जो है कि इस प्रॉब्लम को पहले सॉल्व करें फिर इसके बाद। अरे भैया चुनौतियां आती रहेंगी, लेकिन जो आपका टारगेट है 12 से 18 महीने उसमें लगा तो दीजिए इस टारगेट पे। 12 से 18 महीने लगा दीजिए, दुनिया पे राज करोगे, दुनिया पे राज करोगे। लेकिन आपने क्या किया, ये 12 से 18 महीने नहीं लगाया, चुनौतियों से आप घबरा गए। तो चुनौतियों को एक्सेप्ट करिए, चुनौतियों को एक्सेप्ट करिए। आपको पता है भगत सिंह के बारे में एक छोटी सी कहानी मैं सुना रहा हूं। हर कोई जो है कि महात्मा गांधी को जो है कि दोष देता है कि महात्मा गांधी चाहते तो भगत सिंह को बचा लेते। महात्मा गांधी क्या, कोई भी चाहता तो भगत सिंह को नहीं बचा ले सकता था। क्यों? क्योंकि भगत सिंह खुद अपना बलिदान देना चाह रहे थे। गोल में सम्मेलन हो रहा है, महात्मा गांधी वहां पहुंचे हुए हैं, इरविन भी वहां पहुंचा हुआ है, बहुत शातिर आदमी उस समय का, दुनिया का सबसे शातिर आदमी है इरविन।
गांधी जी से मिलता है और कहता है भाई हम भगत सिंह को तो छोड़ देंगे, लेकिन एक शर्त है, भगत सिंह से माफीनामा लिखवा लो कि हमने जो है अंग्रेजों के खिलाफ जो है कि बगावत की है और इसके लिए जो है हम माफ़ी मांगते हैं। गांधी जी कहते हैं भैया ये तो मुश्किल है, भगत सिंह जैसा जो है शख्स ये काम तो नहीं करेगा, माफ़ी तो नहीं मांग सकता है, फिर भी मैं ट्राई करता हूँ, मुझे कुछ दिन का समय दीजिए। ढाई साल पहले फांसी निर्धारित हो चुकी है, दो ढाई साल पहले फांसी निर्धारित हो चुकी है उनकी, भगत सिंह की। गांधी जी से इरविन जो है समझौता कराने की कोशिश करता है कि माफ़ी मांग ले, हम जो है इनकी फांसी टाल देंगे। गांधी जी कहते हैं ठीक है भाई मैं भी ट्राई कर लेता हूँ। गांधी जी वहाँ से टेलीग्राम करते हैं, वहाँ से तार भेजते हैं भारत में, पंजाब में, लाहौर में। वहाँ से टेलीग्राम आता है, तेज बहादुर सप्रू को के नाम से टेलीग्राम होता है कि आप जाओ अभी जो है तत्काल प्रभाव से जो है कि उनसे मिलो भगत सिंह से और कहो कि अंग्रेज ऐसी शर्त रख रहे हैं कि भाई हम आपको फांसी से फांसी नहीं देंगे, बस आप जो है माफ़ीनामा लिख लें। तेज बहादुर सप्रू जो है जाते हैं, भगत सिंह से मिलते हैं, प्रस्ताव रखते हैं। भगत सिंह कहते हैं कि ना, ये अंग्रेजों की चाल है, आज तो वो मुझे फांसी नहीं देंगे मैं मानता हूँ, लेकिन इससे जो मैंने वादा किया है वह जो है कि जो हमने देश के साथ वादा किया है उसके खिलाफ वादा खिलाफी होगी, पहली चीज। दूसरा, आप जो है कि भारत की नस्लों के बारे में नहीं जानते हैं, भारत की नस्लें मरने से नहीं डरती है, भारत का युवा मरने से नहीं डरता है। लेकिन एक बार अगर मैंने जो है क्विट कर लिया, एक बार जो है मैं पीछे कदम हटा लिया, तो फिर इसके बाद जो युवाओं का जोश है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और अंग्रेज यही चाहते हैं। तेज बहादुर सप्रू जो है कि दो बार, तीन बार, चार बार उनसे मिलने जाते हैं और हर बार भगत सिंह का जो है जवाब एक ही होता है कि मैं माफ़ीनामा नहीं लिखूंगा। और लोग दोष देते हैं महात्मा गांधी को कि महात्मा गांधी चाहते तो इस सच्चाई को कोई जानना ही नहीं चाहता है। मैंने आपसे जो है अपनी क्लास में बार-बार कहा है कि आप सुनी हुई चीज़ों को जो है विश्वास करते हैं, कभी रिसर्च नहीं करना चाहते हैं। और अंग्रेज सरकार उस समय इतनी डरी हुई है, इतनी डरी हुई है कि 24 मार्च को फांसी होने वाली थी सुबह के समय, क्योंकि हर जगह जो है फांसी कई सौ सालों से जो है कि फांसी सुबह के समय दी जाती है, लेकिन अंग्रेज सरकार इतनी घबराई हुई है, वो क्या करती है कि 24 मार्च को नहीं बल्कि 23 मार्च को ही शाम के समय 7:30 बजे फांसी दे देती है।
और आप कहते हो थोड़ी सी चुनौती आती है आप भाग जाते हो। ऐसे हैं हमारे भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु। सीखो इन लोगों से। सफलता पाने के लिए चुनौतियों से लड़ो। आप तो छोटी सी सफलता पाने के लिए इतना घबरा जाते हो। आप गांव में चले जाइए, एक गांव का बच्चा जो है कि सफल हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसको जितना बताया जाता है उतनी ही तैयारी करता है, उसके अलावा नहीं। आप शहर में आते हो, होता क्या है, आपको जिसने जो किताब बता दी वह किताब आप ले आओगे, भले पढ़े मत उसको, थोड़ी बहुत एनर्जी उस पर खर्च करोगे, आप जो है कि वो नहीं कर। और गांव के बच्चे को आपने बता दिया कि बेटा यही पढ़ना है, वो वही पढ़ता है। छोटी छोटी किताबें बना पढ़ के बच्चे जो है एसडीएम बन जा रहे हैं, एसडीएम बन जा रहे हैं गांव से ही। और आप जो है कि शहरों में आके हर महीने दस से बारह हज़ार रुपये खर्च कर रहे हो, तब भी आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि आप जो है कि लक्ष्य पे नहीं डटे हो, आलस्य कर रहे हो, चुनौतियों से घबरा जा रहे हो। जब तक इन चीजों से आप बचोगे नहीं तो आपका सिलेक्शन कैसे होगा? और आप अपने ध्येय के प्रति पूर्ण ईमानदारी के साथ नहीं लगे हो। जो आपका ध्येय है उसके प्रति आपने जो है पूर्ण ईमानदारी नहीं दिखाई है। और जब भी आप अपने ध्येय के प्रति पूर्ण ईमानदारी नहीं दिखाओगे, फेल होना ही है आपको, फेल होना ही है आपको। आप जो है अपना आत्मविश्वास नहीं बना के रखते हो, समय समय पे विश्वास जो है डगमगाता है। आप वहाँ से चलते हो, शहर में, शहर में आते हो, दो लाख ढाई लाख तीन रुपये फीस देते हो, लो सर। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप जाओगे दिल्ली जैसे शहर में, चमचमाती ऑफिस, कुर्सी, फ्रिज का पानी, एसी चल रहा है, मैडम जो है लिपस्टिक बिंदी काजल लगा के अपना बैठी हुई है। बैठी नहीं है बल्कि उनको बैठाया गया है ताकि आपको, आप, आपका ध्यान पूरी तरह से मैडम पे रहे। आप जो है मैडम के पास जाते हो, हम जो है इंक्वायरी करने आए हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, I S P C S की तैयारी। यस यस, अरे आप नहीं करोगे तो कौन करेगा? अरे सर देखिए हमारे यहाँ से इतने सिलेक्शन हुए हैं, इसका सिलेक्शन इस सन में, इसका सिलेक्शन इस सन में, ये रैंक पाए हैं, वो रैंक पाए हैं। आपको लगेगा वाह, अरे सर आप ही तो कर सकते हो। और आपने जो अटैची में या जेब में जो है अपना दो लाख ढाई लाख रुपए लेके चले थे, ये लीजिए तुरंत करिए, नहीं तो बैच भर जाएगा और हमारा एडमिशन नहीं होगा, हमारा सिलेक्शन ही नहीं होगा। तीन साल तक उस जो है मास्टर के चक्कर में आप पड़े रहते हो। मास्टर क्या किया, तीन साल तक आपको बेवकूफ़ बनाता रहा है, पढ़ाता तो रहा, पढ़ाता रहा वो, लेकिन जिस तरह से सिलेक्शन हो, हो सकता है वह नहीं आपको बताया उसने कि कैसे आपका सिलेक्शन होगा, किन किताबों को पढ़ना है, किस रणनीति पे पढ़ना है, यही तो नहीं बताया।
जैसे एक कोच क्या करता है, एक कोच क्या करता है, उसकी जिम्मेदारी होती है कि आपके अंदर जो कमियां हैं उसी पे प्रैक्टिस करवाए। सचिन तेंदुलकर को अचेकर ने बता दिया इसी तरह से तुझे बल्लेबाजी करना है, छः घंटे आठ घंटे दस घंटे कर मेहनत। सचिन तेंदुलकर का दिमाग काम कर गया, उसने क्या किया, उसी तरह से बल्लेबाजी किया और क्रिकेट का भगवान बन गया। राहुल द्रविड़ घंटों तक जो है बॉल जो है लटका दिया जुराब में और जो है दीवार से मार रहा है, आ रही है बॉल, जा रही है बॉल, और जो है घंटों प्रैक्टिस कर रहा है, जब टेक्निक नहीं हुआ करती थी, और राहुल द्रविड़ दीवार बन गया। शोएब अख्तर को ले लीजिए, रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से उसको जाना जाता है। सुबह सुबह बाल्टी का बॉल जो है कि रखता था वहाँ पे और जो है एक स्टंप गाड़ता था, जब सब लोग सोते रहते थे चार बजे उठ गया और जो है कि बॉल की प्रैक्टिस करता था नेट लगा के, और अकेले जो है प्रैक्टिस करता था। तब इतनी तेज जो है बॉलिंग जो है वो कर, करता था। कौन खिलाड़ी उससे हर्ट नहीं हुआ है उसकी बॉलिंग से, चाहे सचिन हो, सौरभ हो, या जो है कि ऑस्ट्रेलिया का कोई खिलाड़ी हो, न्यूजीलैंड का कोई खिलाड़ी हो, साउथ अफ्रीका का कोई खिलाड़ी हो, वो तो माही आया है तो उसने क्या किया है, उसकी टेक्निक को पकड़ा है, उसको भी तोड़ा है, हेलीकॉप्टर शॉट वगैरह। खैर छोड़िए, तो आप अपने आत्मविश्वास को नहीं बना रखते हैं, इसीलिए जो है क्या है, आपके सिलेक्शन में दिक्कतें होती है। सही जो है मार्गदर्शन आपको नहीं मिलता है, आपको दिक्कत होती है। आत्मविश्वास बना के रखिए, सही मार्गदर्शन जो है कि वो करिए और अपनी गलतियों से सीखिए, अपनी गलतियों से सीखिए। रिजिड मत होइए किसी चीज पे ना, ऐसे कैसे हो सकता, मैं कैसे गलत हो सकता हूं। भैया एक चींटी से लेकर एक हाथी, एक छोटे से तिनके से लेकर एक बड़ा सा महल, हर चीज आपको सिखाता है, बस सीखने वाला होना चाहिए। और जो जितना बड़ा है वो उतना ही शांत होता है। कभी आपने हाथी को काटते हुए देखा है? चींटी तो काटती है लेकिन हाथी नहीं काटता है। हाथी जब गुस्से में आएगा क्या करेगा? हाथी उखाड़ फेंकेगा चीजों को। आप अपनी गलतियों से सीखना ही नहीं चाहते हो, मैं गलत हो ही नहीं सकता हूं। अरे भैया जहां से सुधार करोगे वहीं से, जब जागो तभी सवेरा। सीखो इस लाइन से यार, जब जागो तभी सवेरा। आज से ही लग जाओ, छह से आठ महीने ईमानदारी से दे दो, सिलेक्शन होना ही होना है। लेकिन ना, हम तो इतने साल से लगे हुए हैं, हम कैसे गलत हो सकते हैं? नहीं भैया, गलत हो सकते हो, क्योंकि आपने जो फील्ड चुना हुआ है इसमें लाखों लाखों बच्चे हर साल जो है नए जुड़ते हैं, और वह बच्चा अगर एक साल टिका रह गया तो वो आपके बराबर हो जाता है।
और आप कहते हो कि आप सीनियर हो, एक्सपीरियंस के मामले में सीनियर हो सकते हो, नॉलेज के मामले में नहीं, क्योंकि उसने भी वो हिस्ट्री पढ़ी है, उसने भी वो ज्योग्राफी पढ़ी है, उसने भी वो पॉलिटी पढ़ी है, उसने भी वो साइंस पढ़ा है, सब चीज़ उसने पढ़ा है एक साल डेढ़ साल के अंदर। और आप कहते हो आप सीनियर हो और हमारी बातें कोई मानता ही नहीं। अरे भैया सीनियर हो तो चुपचाप जो है कि एक कमरे में बैठ जाओ और फिर से रिवाइज करो चीज़ों को, छः से आठ महीने दो ना अपने आप को, उस गलतियों से सीखो, और नहीं सीखोगे तो बर्बाद हो जाओगे। यानी कर्म करो अपना, गलतियों से सीख के कर्म करो, काम करते रहो, निरंतर लगे रहो। करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते शिल्पे पड़त निशान। इस लाइनों से सीखो कि हमें निरंतर काम करना है, थोड़ा थोड़ा ही सही निरंतर काम करना है। बैठ के जो है चाय की तपड़ी पे जो है समय नहीं गंवाओ। वहां अगर बैठते हो तो अखबार पढ़ो, वहां बैठते हो तो मैगजीन पढ़ो, क्वेश्चन लेकर जाओ। वहां पे बैठ के जो है केवल और केवल राजनीति मत करो कि फला के गांव में ये हो गया, फला के गांव में ये हो गया, इस लड़के ने इस लड़की को पटा लिया, इस लड़की ने इस लड़के को पटा लिया। यही होता है चाय की तपड़ी पे। ये सिगरेट पीता है, ये दारू पीता है, ये मौज करता है, ये बाप का पैसा है, ये इन चीज़ों पे जो है क्यों समय गंवा रहे हो? राजा कभी इनकी बात करता है? बनना चाहते हो राजा, बनना चाहते हो राजा, लेकिन काम कर रहे हो चपरासी का। क्योंकि ये फोर्थ क्लास का काम है यार, दूसरों की चुगली करना, दूसरों की बुराई करना। राजा का काम क्या है? निर्णय लेना। राजा का काम क्या है? समस्याएं को देखना, समस्याओं पे विचार करना, उस पे सुधार करने के बारे में सोचना। और आप कर क्या रहे हो? उसकी शर्ट ऐसी है, उसकी चप्पल ऐसी है, आज उसने ऐसे बोल दिया, आज उसने ऐसे बोल दिया। यही होता है। और कहते हो आपको सफलता नहीं मिल रही है। दो से ढाई लाख तो उसने आपने किसको दिया? कोचिंग वाले को। फिर उसके बाद किताबें हैं, मैगजीन है, उस पर आप हर महीने खर्च कर रहे हो। फिर उसके बाद दस से बारह हजार रुपये मिनिमम जो है खर्च कर रहे हो रहने पे, और दो से तीन साल ऐसे ही करते रहते हो। दस से बारह लाख रुपए माँ बाप का जो है आप क्या करते हो? डुबो देते हो, सीखते कुछ नहीं हो, और जो है घमंड में चलते हो कि हम तो आईएएस है, हम तो आईएएस की तैयारी कर रहे हैं। खाक आईएएस की तैयारी कर रहे हो, खाक आईएएस की तैयारी कर रहे हो, खाक पीसीएस की तैयारी कर रहे हो। क्यों होगा आपका सिलेक्शन? क्योंकि आपने तो मेहनत किया ही नहीं। मेहनत किसने किया? मेहनत तो टीचर ने किया। तो नॉलेज तो टीचर का बढ़ेगा ना कि आपका बढ़ेगा?
वो एक बैच पढ़ा रहा है, दो बैच पढ़ा रहा है, तीन बैच पढ़ा रहा है, चार बैच पढ़ा रहा है, नॉलेज तो उसका बढ़ रहा है और आप जो है कह रहे हो कि नॉलेज मेरा बढ़ रहा है। घर पे जाके कभी रिसर्च किया है चीज़ों को? कभी हिस्ट्री खुद से पढ़ के समझने की कोशिश की है? कभी पॉलिटी खुद से पढ़ के समझने की कोशिश की है? नहीं, वो तो मास्टर का काम है समझाने का। तो मास्टर समझा रहा है तीन साल तक, समझो तीन साल तक, जहां आपकी तैयारी पूरी हो जानी चाहिए वहां पे क्या है, मास्टर के पीछे पीछे लगे हो, yes sir, no sir, sir ने आज बुलाया है, सर ने आज पार्टी दिया है, इसमें आप लगे हुए हो। और मास्टर करोड़पति अरबपति बन गया है और आप जो है रोडपति बन गए। जहां वुडलैंड के जूते पहनते थे वहां हवाई चप्पल पे आ गए हो, कैंपस के जूते पहनना शुरू कर दिए हो। क्यों? बाबूजी अब पैसा जो है कि देना कम कर दिए हैं। और आप हमेशा जो है अपनी गलतियों के लिए दोष दूसरे को देते हो, यानी दूसरों को दोष देना बंद करो, दोष देना बंद करो। क्यों? इंसान के बारे में कहा जाता है जब अपना मैटर आता है तो वो सबसे बड़ा वकील बन जाता है, और दूसरे का मैटर आता है तो तुरंत सबसे बड़ा जज बन जाता है। यहां पे वो क्या करता है, अपनी असफलता का दोष भी दूसरे के वो देता है। आ, माँ बाप ने जो है यार समय पे ये नहीं दिया तो इस वजह से हम सेलेक्ट नहीं हो पाए, यार जो है कि मेरा सिलेक्शन तेरी वजह से नहीं हुआ, यार बहुत समय खा। अरे भैया वो तो अपना काम कर रहा था, तुमने अपना काम कब किया? माँ बाप को छोड़ के इस दुनिया में आपकी सफलता से कोई खुश होने वाला नहीं है। वो बस दिखावटी रूप में भले हो जाए सब, लेकिन माँ बाप को ही सच्ची खुशी मिलेगी जब आप सफल होगे। लेकिन आप करते क्या हो, माँ बाप को ही खुश नहीं करते। माँ बाप तो यही चाहते हैं कि आपको डिस्टर्ब कम से कम करें या न के बराबर करें। आपको तो बहुत सी समस्याएं वो बताते ही नहीं है कि मेरा लड़का वहां पढ़ रहा है, उसको दिक्कत होगी। शुभम की माँ का, शुभम ने टॉप किया है, उसकी माँ का इंटरव्यू देखना जब आंखों से आंसू छलकता है और वो कहती है कि मैं तो अपने बच्चे को कोई समस्या बताना ही नहीं चाहती थी, रोती है वो। ये है असली माँ बाप, और यही होते हैं सारे माँ बाप की लगभग यही होती है कि आपकी सफलता में वो अपनी सफलता देखते हैं। एक माँ हमेशा जो है अपने बच्चे की खुशी देखती है, एक बाप हमेशा अपने बेटे से हारना पसंद करता है कि मैं जो कह रहा हूं मेरा बेटा उसको गलत साबित करके दिखाए। बाप अगर ये कहता है कि तू सेलेक्ट नहीं हो सकता है तो वो कहीं ना कहीं कहता है बेटा मैं जानता हूं तू सेलेक्ट हो सकता है, तू आगे बढ़, मैं तो बस इतना कहना चाहता हूं तू और मेहनत कर। लेकिन आप क्या करते हो, दूसरे को दोष देते हो ना, हमारा समय पे जो है इसने साथ नहीं दिया।
और क्या करते हो, दूसरों के प्रति हमेशा जो है रिजिड रहोगे आप, हमेशा रिजिड रहोगे, उदार मन के नहीं हो। जो हुआ या छोड़ दो उसको, उदारता लाओ अपने लाइफ में, उसको भूल जाओ, उसको दिमाग में मत रखो, क्योंकि जो 1400 सीसी का आपका दिमाग है उसको अगर सही जगह अपनी एनर्जी को लगाओगे तो क्या होगा, सफल हो जाओगे। लेकिन गलत जगह लगा गए तो क्या होगा, केमिकल लोचा, केमिकल लोचा, दिमाग हमेशा एक ही जगह अटका रहेगा और वो एक ही जगह क्या है, आपकी असफलता के लिए बहुत बड़ा कारक होगा। उदार बनो, माफ करना सीखो यार, लाइफ को जो है कि माफ करना सीखो लोगों को, क्योंकि जब राजा बनोगे ना, जिस दिन आईएएस बन गए, सब पे गोली नहीं चलवा सकते, सब पे गोली नहीं चलवा सकते। वहां पे क्या होगा कि आपको जो है कि एक छोटा सा आदमी भी गाली देके जाएगा, छोटा सा आदमी भी जब आप गलती करोगे ना या सही समय पे सही चीजें नहीं दोगे तो छोटा सा आदमी भी आपको गाली देगा, तो क्या गोली चलवाओगे? तो वो सब चीजें, ये ट्रेनिंग यहीं पे होगी, कहीं और आपको ट्रेनिंग करने की जरूरत नहीं है। यूपीएससी सिलेक्शन से पहले ही आपको जो है कि यूपीएससी जैसा बना देती है, आईएएस में सिलेक्शन से पहले ही आपको जो है आईएएस जैसा वो बना देती है। 18 घंटे 20 घंटे आपको कुर्सी पे बैठना सिखा देती है कि कुर्सी जितना तोड़ोगे उतनी ही सफलता के चांस आपके रहेंगे। ये होती है यूपीएससी। और जिसने कुर्सी नहीं तोड़ी अपने रूम में वो आईएएस नहीं होगा। अपवाद उदाहरण नहीं होते हैं, एक दो को छोड़ के। इसीलिए यूपीएससी में, पीसीएस में या किसी भी कंपटीशन में वही बच्चा सफल होता है जो लगातार मेहनत कर रहा है, जी जान से मेहनत कर रहा है, भूल गया है दुनियादारी और अपने टारगेट को बस देख रहा है। भूल गया है दुनियादारी, केवल और केवल अपने टारगेट को देख रहा है, तभी वो उस लायक बनेगा। कहा जाता है जैसा गाल वैसा थप्पड़। चपरासी बनना चाहते हो तो 2 से 3 घंटे मेहनत करो, मौज मस्ती करो, चपरासी बन जाओगे। आईएएस बनना चाहते हो तो seven into twenty four into seven, ये वाला सूत्र आपको अपनाना होगा। सातों दिन चौबीसों घंटे आपको केवल और केवल अपने लक्ष्य पे जो है कि अडिग होना पड़ेगा। 2-4 घंटे मेहनत करना है तो चपरासी की नौकरी के बारे में सोचो, वो भी नहीं बन पाओगे। फोर्थ ग्रेड, भारत में 4 टाइप की नौकरियां होती हैं, तो यह याद रखो चौबीस इंटू सेवन, जैसा गाल वैसा थप्पड़। और दूसरों को कष्ट मत दो कि मैं इसको परेशान कर लूं, उसको परेशान कर लूं, उसको परेशान कर लूं। एक्चुअली आप जब किसी को परेशान करने के बारे में सोचते हैं तो क्या होता है, दिन भर दिमाग उसी पे लगता है कि ये परेशान हुआ कि नहीं हुआ।
एक बार तो परेशान करने के बारे में सोचोगे कि कौन-कौन तरीके से इसको परेशान करूं, और किसी वजह से तुमने परेशान, किसी तरह से परेशान कर भी दिया तो बार-बार सोचोगे अच्छा कितना परेशान हुआ, कितना परेशान हुआ, यह भी सोचोगे। परेशान हुआ क्यों नहीं, यह भी सोचोगे, यार बस इतना क्यों परेशान हुआ, मैं तो सोचा था ऐसे, मैं सोचा तो ऐसे। और आपकी जो है कोशिश अगर पकड़ी भी गई तो माफ़ी भी मांगोगे और सोचोगे यार क्या सोच रहा होगा, ये क्या सोच रहा होगा, दूसरों के दिमाग में क्या चल रहा है, इस, ये तो सबसे बड़ा असफलता के लिए जिम्मेदार है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखो अपनी सफलता के लिए। नहीं करोगे तो मैं कहता हूं फेल्योर हो आप अपनी लाइफ में। और 98% लोग यही हैं, और 2%, 1 से 2% लोग जो है कि सफल होके निकल जाते हैं। और यही सच्चाई है और यही जो है कि सच है, कड़वा सच है। धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए। धन्यवाद।